हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं anujkumar सिंह Shiksha Dham से। आज का एग्ज़ाम था फाइनेंशियल मैनेजमेंट रेगुलर वाले बच्चों का, bcom program का, तो वही पेपर आप मेरे पीछे देख रहे हैं, उसी को मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ क्या आया था पेपर में। तो सर फर्स्ट क्वेश्चन वैसे भी मैंने बोला हुआ है, आप जो 20 थ्योरी देखेंगे ना तो उसके अंदर ये फर्स्ट क्वेश्चन ऑलरेडी है। अच्छी बात है सर, मैक्सिमम वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का मैंने हर बार बोला है कि इंपॉर्टेंट है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का, आप करिए, बिल्कुल आया क्वेश्चन। इसके बाद आगे देखते हैं, इसका बी पार्ट देखिए, और आपको याद होगा कि जो टाइम वैल्यू ऑफ मनी का क्वेश्चन जो करवाया गया था सेम एज इट इज उठ के आ गया कि उसको स्कॉलरशिप दिया गया है नेक्स्ट टेन ईयर में और उसको दूसरा इतने पैसे मिलेंगे तो क्या लेगा। तो सेम जो फर्स्ट क्वेश्चन करवाया था ना, आप देखिएगा वीडियो में भी सेम आया हुआ है टाइम वैल्यू ऑफ मनी का। तो मैं कहूँगा कि भैया ये तो एक तरीके से एकदम आ, क्या बताऊं, अमाउंट डिजिट भी सेम ही डाल दिया इन्होंने। इसके बाद इसका ए पार्ट था और बी पार्ट था, और मैं इसकी बात करूं तो नीचे आ जाते हैं, और में आया, और में जो मैंने नोट्स देखो 20 क्वेश्चन जो लिखे हैं ना, इस तरीके से लिखे हैं कि ऑनर्स वाले बच्चा भी उसमें से सारे क्वेश्चन करेगा, वहां पे भी देखेगा कैश फ्लो ये भी डाला हुआ, different point on the not comparable, ये मैंने पॉइंट डाला हुआ है, तो इस बात का ध्यान रखिए। सर ये भी सेम है, मैं और वाले को भी ले रहा हूँ मैं। और देखिए यहाँ पे एक 4 साल का एन्युटी है, यहाँ दिख नहीं रहा, थोड़ा सा बना नहीं है, तो डिपॉजिट अकाउंट 9% कंपाउंडेड 12, तो ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन आया, यानी पहला क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल आया। अब देखिए मजे की बात देखिएगा दूसरे क्वेश्चन से। सर दूसरे क्वेश्चन में क्या आया है, मैंने कहा है कि दूसरा क्वेश्चन कैपिटल बजटिंग का होगा और बिल्कुल बिल्कुल सेम, बिल्कुल सेम करा कराया क्वेश्चन, जिसके अंदर इंट्रोड्यूस न्यू प्रोडक्ट था, न्यू प्रोडक्ट के साथ जिसने भी सारी क्लासेस देखी है कैपिटल बजटिंग की, तो रिपीट क्वेश्चन है एक तरीके से, प्लांट आफ्टर 10 ईयर एस्टिमेटेड, तो एक तरीके से रिपीट क्वेश्चन। तो मैं तो कहूंगा कि भाई जिन बच्चों ने सही से करा हुआ है ना उनको तो बड़ा आसान लगा होगा पेपर, और जिन्होंने नहीं पढ़ा तो डेफिनेटली उनको लगा होगा यार ये क्या पेपर आ गया। तो मैं ऐसा नहीं बोल सकता कि भैया ये पेपर चुटकियों का था, जो बच्चे नहीं करके आए नालायक थे, ऐसा मैं नहीं बोल रहा। अब इसके साथ देखिए आपको जो पीवी फैक्टर नहीं था वहां पे भी दे रखा था और यहाँ पे भी, तो सर ये पूरा सेम है, नेट प्रेजेंट वैल्यू सिर्फ आपको निकालना था और बताना था, इग्नोर बोला गया है कैपिटल एसेट्स पे, तो सिंपल था। चलिए सर कुछ बच्चों को ये वाला अगर मुश्किल लगा हो ना तो ये देखिए ये और वाला क्वेश्चन है, ये मुश्किल लगा हो तो आ, इसका और वाला क्वेश्चन देख लीजिए आप।
यानी टाइम वैल्यू एक। और वाले में दो पार्ट दे दिया सर, एक बोल दिया आपका ranking under the NPV IRR technique, ranking कैसे होता है, किसको क्या रैंकिंग देंगे, हालाँकि थ्योरी में मैंने बताया हुआ ये आठ नंबर का क्वेश्चन है, और दूसरा सात नंबर में दे दिया। हाँ ये बड़ा आसान सा क्वेश्चन दे दिया, इसके अंदर भी आपको नेट प्रेजेंट वैल्यू, तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन, हर साल का आपको कैश फ्लो दिया, टेबल बनाना था, टेबल बना के आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट दे रखा है बारह परसेंट और कंपनी का टैक्स, तो ये आसान सा क्वेश्चन पड़ जाएगा। तो भैया ये थोड़ा सा मुश्किल लेंथी क्वेश्चन है तो पंद्रह का, और ये है तो सात नंबर का। तो मैं कहूँगा जिसको थ्योरी अच्छे से आता है वो तो ये कर लेगा। अब थ्योरी भी, इवन दो मैं थ्योरी की भी बात करूँगा आपके साथ, देखिए थ्योरी थ्री, और ऑलरेडी मैं आपको बता दूँ ये क्वेश्चन पेपर मैं टेलीग्राम चैनल जो लिंक में गिवन है वहां डाल दिया मैंने, जिस बच्चों को डाउनलोड करना है कर सकता है इजीली। और इसके सॉल्यूशन मैं एप्लीकेशन पे डालूंगा, एप्लीकेशन पे जितनी जल्दी होगा मैं डाल दूंगा, तो उसके हिसाब से रहेगा ये सारा, ठीक है ना। और जो बच्चे ऐप डाउनलोड कर रखा है वो आप चले जाना, ऐप के अंदर भी मिल जाएगा। जिनका टेलीग्राम ओपन ना हो, क्योंकि टेलीग्राम में ना बहुत सारे अभी भी देखो शायद कोई कन्वर्सेशन आ रहा है तो पीछे चला जाए, ना मिले तो एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, वहां पे मैं डाउनलोड फ्री स्टडी मटेरियल में डाल दूंगा क्वेश्चन पेपर के नाम से। इवन दो मैं एप्लीकेशन पे ना ऑनर्स वाले भी डाल दूंगा, तो दोनों मिल जाएंगे आपको, और आपके एग्जाम से पहले दोनों सॉल्व करेंगे। सर पहला क्वेश्चन है डेप्ट लोअर इक्विटी, और इसी का बी पार्ट आ गया हमारा क्या सर, शेयर कैपिटल दे दिया, वैल्यू दे दिया। इसके बाद देख लेते हैं सर क्या है सर, कौन सा क्वेश्चन आया, कौन सा क्वेश्चन देखिए, percentage increase EPS degree of operating financing. तो मान के चलिए सर तीसरा क्वेश्चन ये तो लड्डू आ गया सर। और और वाला कैसा आया सर, ओ और वाला देखिए ट्रेंडिंग इक्विटी डील वाला आ गया ये यहाँ पे, discuss the concept of the आपका trading on equity in detail, trading on equity भी आपको बताया हुआ है कि इक्विटी शेयर आप नॉर्मल अपने लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। और देखिए मार्केट प्राइस वगैरह दे दिया इसका, और यहाँ पे फिर से क्या पूछ लिया सर, यहाँ पे weighted average cost of capital. भाई बच्चे बहुत मैसेज कर रहे हैं यहाँ पे, तो weighted average cost of capital पूछ लिया गया। सर पहला क्वेश्चन भी इजी था, दूसरा भी इजी था, बशर्ते आपने प्रैक्टिस किया हो। चलिए सर चौथे क्वेश्चन पे आ जाते हैं, तीसरा भी इजी था। चौथे क्वेश्चन में आ गया कि critically evaluate the income, net operating income approach, net operating income approach capital structure में, तो एनओआई क्या होता है उसको बताना था। इसके साथ साथ एक M O M M M M का value of firm revision lecture में भी कराया है और डिटेल लेक्चर में भी कराया है। तो वैल्यू ऑफ फर्म का सेम क्वेश्चन, तो मान के चलो ये भी है। सर जिसको ये समझ में नहीं आया वो और वाला कर सकते हैं, वॉल्टर मॉडल। और देखिए आ, इसके बाद ये तीन है ना, तीन के बाद इधर आ जाते हैं सर। इसके बाद इसके ऑप्शन में ये क्वेश्चन था जिसके अंदर पूछा गया डिविडेंड पॉलिसी, हाँ जी, डिविडेंड पॉलिसी मेरे हिसाब से क्वेश्चन नंबर ये था चार, चार के बाद चार का और ये है, है ना, और के बाद पेज नंबर क्या है ये सर, आठ है, ये नौ है, इधर आएगा। शायद मैं आगे पीछे हो जाऊं तो आप एक बार क्वेश्चन पेपर लीजिएगा, ये और का है और इसके बाद ये पेज नंबर क्या था सर, ये एट था क्या, सेवन के बाद ये वाला पेज आया। और में क्या कहता है, फॉलोइंग वॉल्टर मॉडल आपको निकालना है, और वॉल्टर मॉडल में देखिए कितने सारे ढेरों क्वेश्चन किए हुए हैं। इसी का बी पार्ट देख लीजिए सर, बी पार्ट क्या है हमारा, नेट ऑपरेटिंग साइकिल का। हालांकि ये पांचवा क्वेश्चन होना चाहिए, एक क्वेश्चन कहाँ गया, अरे ये रहा पांचवा, पांचवे के बाद ये आठ के बाद ये नौ आया, आठ खत्म हो गया। इसके बाद आ जाइए आप पांचवे क्वेश्चन में। पांचवे क्वेश्चन में क्या आता है सर, एक्सप्लेन द आपका मॉडल कैश मैनेजमेंट, ये भी थ्योरी के अंदर डाला हुआ है, बीस क्वेश्चन में देखेंगे तो। What is the understand by the optimum dividend policy, ये भी लिखा हुआ है, और में भी थ्योरी दे दिया इन्होंने। Write short note, gross and net working capital, indifference point, arbitrage process, EOQ, net float, ये सारे थ्योरी में गिवन है। तो आपका पेपर में देखिए कुछ एक ऐसा थोड़ा सा मैं बोलूंगा कि पांचवा क्वेश्चन पूरा थ्योरी का आ गया। कुछ बच्चे कह सकते हैं कि सर ज्यादा थ्योरी आया, तो मैं कहूंगा सर थ्योरी के क्वेश्चन देखा जाए ना तो सिर्फ बीस नंबर का थ्योरी है, बाकी सारा प्रैक्टिकल है। तो पेपर ज्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन हाँ मैं फिर कहूंगा जिन बच्चों ने प्रैक्टिस नहीं किया उनके लिए पेपर डेफिनेटली मुश्किल लगा होगा। तो आप भी पढ़िए, अभी भी आपके एग्जाम चल रहे हैं, अभी तो आज जैसे कि आठ तारीख हो गया है, कल कल का दिन है, अभी इकोनॉमिक्स पढ़िए, जो चार दिन की छुट्टी है उसके अंदर मैं ये दोनों पेपर सॉल्व भी करा दूंगा आपके, और साथ के साथ कुछ और भी क्वेश्चन थ्योरी के भी मैं इवेल्युएट ये सारे थ्योरी में समझा दूंगा। तो बस एक पेपर डिस्कस करना था सिंपली। कल मैंने बता ही दिया कि साथ के साथ कैसे पढ़ना है, पिछले वीडियो का मैं आपका आई बटन में और लिंक में भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो थैंक यू सो मच, हम मिलते हैं इसी तरीके से किसी नेक्स्ट वीडियो में।